नमस्कार दोस्तों, KABIL News में आप सभी का स्वागत है। अभी जो चेहरा आप लोग हमारे सामने दिख रहे देख रहे हैं, ये किसी परिचय के मोहताज नहीं है। platform educationcentre जो खुद में एक ब्रांड है, उसी के संचालक और डायरेक्टर संजय सर हमारे बीच हैं। सबसे पहले सर स्वागत है आपका KABIL News में।
बहुत बहुत धन्यवाद भाई।
सर अभी रेलवे का एग्जाम हो रहा है, बहुत सारे लड़कों का एग्जाम हो चुका है और बहुत सारे लड़के अभी देने को हैं। तो जिनका एग्जाम हो गया है सर, उनमें cutoff को लेकर बहुत ज़्यादा क्यूरियोसिटी हो गई है कि platform से कुछ अपडेट आए, और जिनका नहीं हुआ है वो जानने के लिए बेताब है कि कितना तक हम लोग करके आए कि सेफ स्कोर हो जाए। तो उनके दोनों सवालों का सर थोड़ा जवाब दे दीजिए।
चलिए आपके माध्यम से हमारे बच्चों को सबसे पहले आज शिक्षक दिवस है, उसकी शुभकामना दे दूँ। और cutoff का जहाँ तक बात है तो इसका तो हम लोग अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से कई बार चर्चा कर चुके हैं, लेकिन आपके माध्यम से भी बच्चों में इस बात को का जानकारी दे दें कि ग्रुप डी का जो अभी क्वेश्चन पूछा गया है, अभी तक जितना चयन हुआ है उसमें हमारे अनुमान से 60 प्लस स्कोर जाने की संभावना रहेगी। जितने भी बच्चे अभी टेस्ट दिए हैं उनका 60 प्लस स्कोर होगा तो रिजल्ट होने की संभावना बनी रहेगी, ठीक है ना।
अच्छा, जो जिनका अभी एग्जाम होने वाला है उनको कितना अटेम्प्ट करना चाहिए, क्योंकि माइनस मार्किंग में सर 8 से 10 तो निगेटिव चला ही जाता है, कितना भी बच्चे शुद्ध करे और 8 से 10 तो निगेटिव होता ही होता है, तो कितना अटेम्प्ट करना चाहिए उनको?
देखिए, अभी ऑब्जेक्टिव एग्जाम में मैक्सिमम का कोई सीमा नहीं बंधा हुआ है, ठीक है। आप जितना मैक्सिमम अटेम्प्ट ले सकते हैं, अटेम्प्ट लेने का मतलब है कि उसमें जो आप सही कर सकते हैं। अटेम्प्ट लेने में बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनका तैयारी एक लेवल पर होता है, तो वो दो ऑप्शन छांटते हैं। तो ऑप्शन अगर दिए, दो ऑप्शन जो बड़ा है उसमें आप फिफ्टी फिफ्टी चांस रहता है, उसको आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। लेकिन मिनिमम साठ प्लस करना है आपको, तो अस्सी कम से कम अटेम्प्ट लीजिएगा तभी आपका साठ पे जाके अटकेगा। तो अस्सी, अस्सी तो पचासी के बीच में उसको स्कोर कम से कम कर ही अटेम्प्ट लेना चाहिए।
आज टीचर डे है और बहुत सारे कोचिंग में देखे होंगे 50% ऑफर, 20% ऑफर। तो बहुत सारे स्टूडेंट चाहते हैं कि platform एक ब्रांड है, शुरू से रेलवे को लेकर या हर चीज़ को लेकर platform आगे रहता है, तो आपके इंस्टीट्यूट में कभी ऑफर क्यों नहीं दिया जाता है सर?
देखिए, मेरे इंस्टीट्यूट में फ़ी पहले ही से कम है। अब दस रुपया का हम टेस्ट लिए अभी ग्रुप डी का, या जो भी एनटीपीसी का भी दस रुपया में टेस्ट लिए थे, और एक टेस्ट कंडक्ट करने में पैंतीस रुपया खर्चा है एक बच्चे पे, तीस रुपया तो मिनिमम खर्च हो ही जाता है। तो इसमें ऑफर क्या है, पहले ही से ऑफर है।
बैचेज जो हमारे चलते हैं, क्विज क्लास है दो सौ रुपया महीना, फाउंडेशन बैच है उसका दस हज़ार रुपया फी, उसमें ग्यारह पेपर पड़ता है, एक साल पढ़ाई होती है। ऑलरेडी सब ऑफर्ड बैच है ही, और सब चीज़ अगर फ्री कर देते हैं तो पढ़ाई का क्वालिटी ख़त्म हो जाएगा, बच्चों का रिजल्ट नहीं होता होगा। तो जहाँ भी आप देखिए यूट्यूब पे फ्री क्लास चलते हैं, जहाँ भी ऑफर में क्लास चलते हैं, वो रिजल्ट मेकिंग नहीं होता है, भीड़ बढ़ाने के लिए होता है। और platform हमेशा रिजल्ट के लिए जाना जाता है, रिजल्ट मेकिंग पढ़ाई होता है, तो हर चीज़ आप फ्री नहीं कर सकते हैं, ठीक है।
आपके यहाँ बिहार एसएससी का भी टेस्ट होता है सर। अभी bpsc का एग्जाम होने वाला है। bpsc में परसेंटाइल कर दिया गया था और जब बच्चे प्रोटेस्ट करते हैं, bpsc हो या सीटेट हो, जब बच्चे प्रोटेस्ट करने के लिए उतरे अपनी मांग को लेकर, तो उन पर काफी मतलब बहुत बुरी तरह से लाठियां बरसाई गई सर। तो सरकार के इस कदम पे आप कुछ कहना चाहेंगे सर?
देखिए, ये तो बड़ा कठिन सवाल है और हम कोचिंग वालों को संस्थान के सरकार के अगेंस्ट में तो कुछ बोलना रहता है, लेकिन मजबूरी है कि नहीं कुछ बोल सकते हैं, ठीक है। लेकिन जो हमारा लोकतंत्र है, इस लोकतंत्र में बहुत ही कमी है, क्योंकि एक आईएएस बनने के लिए, एक पदाधिकारी बनने के लिए, एक जॉब वाले बनने के लिए कितना क्वालिफिकेशन की आवश्यकता होती है, कितना पढ़ना पड़ता है, और एक नेता बनने के लिए कोई क्वालिफिकेशन, तो आप समझ सकते हैं कि एक चपाट आदमी, चपाट कहिएगा, मूर्ख आदमी हमारे लिए कानून बनाएगा, हमारे लिए देश को चलाएगा, तो उस देश की, उस राज्य की स्थिति को समझना सब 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 इस बात को समझ सकता है। तो वो लाठी ही खाएगा, दूसरा कुछ नहीं कर सकता। आप अपने अधिकार को नहीं रख सकते, आप किसी के अगेंस्ट में बोल नहीं सकते हैं। ये हमारा लोकतंत्र अभी है, तानाशाही चल रहा है, तो उस पर सरकार के अगेंस्ट में तो बहुत ज़्यादा बोलना नहीं जा सकता है, लेकिन स्टूडेंट का मांग जायज़ है, वो होना चाहिए, लेकिन स्टूडेंट को हिंसात्मक रूप नहीं अख्तियार करना है। अपनी मांग को अहिंसा के ढंग से आप लेके चलिए आगे।
सर, बिहार एसएससी पिछला जो था सात से आठ साल में रिजल्ट दिया है। अभी आपको उम्मीद है कि टाइम से एग्जाम ले लेगा और बच्चों की जो मांग है, मतलब कि टाइम से एग्जाम हो, टाइम से रिजल्ट हो और टाइम से ज्वाइनिंग कराया जाए, तो इस पर biharsarkar अमल होगा इस बार बिहार एसएससी टाइम?
अभी तो उम्मीद से है कि होना चाहिए, चूँकि आगे इलेक्शन है, और हम हमेशा अपने क्लास में यूट्यूब के माध्यम से भी बच्चों को ये बताते हैं कि 24 तक आप लोग एकदम मुस्तैद रहिए पढ़ाई में, क्योंकि सबको इलेक्शन जीतना है। तो इलेक्शन जीतने के लिए कुछ ना कुछ आपके लिए करेगा ही, और टाइम पे वो वैकेंसी नहीं देगा, टाइम पे एग्जाम नहीं लेगा, तो उसका तो उसके अगेंस्ट में वोट होगा। तो वोट लेने के लिए अभी 2024 तक तो सबसे सब चीज़ समय से हो सकता है, ऐसा हम अनुमान रखते हैं, आशा रखते हैं।
सर, platform कोचिंग जो है रेलवे स्पेशलिस्ट कहा जाता है। रेलवे को लेकर बच्चों में काफ़ी उम्मीद रहती है platform कोचिंग से, चाहे टेस्ट हो या फाउंडेशन हो। प्लेट, platform को एक रेलवे के तौर पे ही जाना जाता है कि रेलवे मेकिंग मशीन है। तो रेलवे का आगामी वैकेंसी कब तक आने की संभावना है सर?
देखिए, ये चीज़ आप बोल रहे हैं, चूँकि जब हम 2002 में कोचिंग शुरू किए थे और 2000 जिस समय एसएससी में डिस्क्रिप्टिव चल रहा था और डिस्क्रिप्टिव से ऑब्जेक्टिव हुआ है, तो जिस समय डिस्क्रिप्टिव था उस समय भी platform का एसएससी में एक छत्र राज, ठीक है, पूरे भारतवर्ष में ऑब्जेक्टिव में भी। लेकिन चूँकि समय समय पर सरकार का जो नीति परिवर्तन हुआ है वैकेंसी के प्रति, तो बच्चों का रुझान जिधर वैकेंसी ज़्यादा है उधर हुआ है। तो उस समय एसएससी बैंक ये सब का वैकेंसी एकदम नीचे लेवल पर आ गया, सरकार उसको बहुत दिनों तक रोक दिया। रेलवे की वैकेंसी तो बच्चों का रुझान रेलवे की तरफ बढ़ा। platform हर क्षेत्र पे अभी ऐसे बिहार सचिवालय का देख लीजिए, अभी हमारे यहाँ लगभग एक हज़ार से ऊपर बच्चे टेस्ट देते हैं, बैचेज चलती है, तो हर चीज़ पे हर चीज़ का बैच बनता है और हर चीज़ में हम लोग काम करते हैं। जहाँ तक रेलवे की वैकेंसी की बात है तो उम्मीद है कि एएलपी की वैकेंसी आपका 2023 के जनवरी फरवरी में उम्मीद है कि आ जाना चाहिए। जैसा सूचना है, जो बच्चे हमारे यहाँ से जॉब करते हैं विभिन्न विभिन्न पोस्ट पे, उनके माध्यम से जो सूचना मिलती है तो कह सकते हैं कि 2023 के जनवरी फरवरी में आपकी एएलपी की वैकेंसी आएगी।
बच्चों के जीवन को लेकर कोई लास्ट शुभकामनाएं देना चाहें सर?
देखिए, शुभकामना तो हमेशा शुभकामना platform के देते रहता है, लेकिन बच्चों से एक चीज़ कहना चाहेंगे कि टीचर दिवस पे एक संकल्प ले कि हम तब तक नहीं थकेंगे रुकेंगे जब तक हम अपने उद्देश्य को पा नहीं लेंगे, और कठिन परिश्रम ही उद्देश्य को बना सकता है, इसलिए कठिन परिश्रम करते रहे जिस काम में है, जिस क्षेत्र में है। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद।
बिल्कुल सर, बच्चों के भविष्य को लेकर बहुत ही अच्छा बोले सर। तब तक नहीं रुकना है जब तक मंजिल को प्राप्त ना करें। और बहुत बहुत धन्यवाद सर, आप हमारे चैनल पे इंटरव्यू दिए, बहुत बहुत आभार सर। जय हिंद।
धन्यवाद आपको भी, जय हिंद।